हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करते हैं आपके नए टॉपिक Distribution Law, वितरण नियम। वितरण नियम पर अध्ययन करने से पहले हम जान लेते हैं कि वितरण नियम की आवश्यकता क्यों हुई। तो सबसे पहले किसी सिस्टम में अगर उसके उपस्थित जो अवयव हैं उनकी फेजेस होती हैं, प्रवस्थाएँ होती हैं, जिनके आधार पर हम पूरे सिस्टम को दो भागों में विभाजित कर देते हैं। क्यों? क्योंकि पहला विभाजन होता है समांगी तंत्र अर्थात होमोजेनस सिस्टम और दूसरा होता है हेट्रोजेनस सिस्टम अर्थात विषमांगी तंत्र। क्यों? क्योंकि समांगी तंत्र जो है उसमें उपस्थित सभी पदार्थ एक ही प्रवस्था में रहते हैं और जबकि विषमांगी तंत्र जो है उसमें पदार्थ दो या दो से अधिक प्रवस्थाओं में रहता है। तो समांगी तंत्र की जब हम बात करते हैं तो उसमें उपस्थित पदार्थों में इक्विलिब्रियम अर्थात साम्यावस्था का अध्ययन हम द्रव्य अनुपातिक क्रिया के नियम की सहायता से करते हैं, लॉ ऑफ मास एक्शन। जबकि विषमांगी सिस्टम अर्थात हेट्रोजेनस सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो इसमें उपस्थित पदार्थों में साम्यावस्था का जो अध्ययन है वो हम गिब्स प्रावस्था नियम अर्थात गिब्स फेज रूल एवं नर्न्स्ट का वितरण नियम के द्वारा ज्ञात करते हैं। ये जो वितरण नियम है नर्न्स्ट के द्वारा दिया गया है, ये जब दो अमिश्रणीय विलायकों में एक ठोस विलेय पदार्थ मिलाया जाता है तो वह पदार्थ दोनों विलायकों में अपने आप को इस प्रकार वितरित करता है कि स्थिर ताप पर दोनों विलायकों में विलेय के सांद्रण का अनुपात निश्चित रहता है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि सर्वप्रथम बर्थेलो तथा युंगफ्लिस ने दो अमिश्रणीय विलायकों के विषमांगी तंत्र में ठोस विलेय के वितरण का अध्ययन किया था। इसमें इस प्रकार के दो अमिश्रणीय विलायकों के विषमांगी सिस्टम में जब किसी विलेय पदार्थ को घोला जाता है तो विलेय दोनों विलायकों में वितरित होकर एक इक्विलिब्रियम स्टेज इस्टेब्लिश करता है। तो इस समय साम्यावस्था पर विलेय पदार्थ को दोनों विलायकों में सांद्रताओं के स्पष्ट करने के लिए नर्न्स्ट ने एक नियम दिया था, जिसे हम नर्न्स्ट का वितरण नियम या नर्न्स्ट का विभाजन नियम अर्थात नर्न्स्ट पार्टीशन लॉ के नाम से जानते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल निश्चित ताप पर यदि हम आयोडीन की कुछ मात्रा को कार्बन डाइसल्फाइड सी एच टू एवं जल के मिश्रण में कुछ समय तक हिलाते हैं तो आयोडीन जो है वो दोनों अमिश्रणीय विलायकों के मध्य वितरित होकर एक साम्यावस्था अर्थात इक्विलिब्रियम स्टेज जो है स्थापित कर देगी। तो नर्न्स्ट के वितरण नियम के अनुसार आयोडीन की सांद्रता कार्बन डाइसल्फाइड में C1 और आयोडीन की अपॉन आयोडीन की ही सांद्रता जल में, जिसे हम C2 के नाम से इक्वल टू के कांस्टेंट। तो यहाँ पर K जो है वो I2 का CH2 के पक्ष में वितरण गुणांक होता है और वितरण गुणांक K का मान निश्चित ताप पर स्थिर होता है। ये अनुपात विलेय पदार्थ अर्थात आयोडीन जो है उस पर निर्भर की मात्रा पर निर्भर नहीं करता है और ना ही वितरण गुणांक का मान जो है वो विलेय की सांद्रता की इकाई के द्वारा प्रभावित होता है। इसके साथ ही अगले हम बात करते हैं लिमिटेशंस ऑफ Distribution Law अर्थात वितरण नियम की सीमाएँ। वितरण नियम को प्रयोग करते समय जब हम इसको अप्लाई करते हैं तो इसकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं जो इस तरह हैं कि प्रयोग करते समय हमें जो टेम्परेचर है वो स्थिर रखना चाहिए, क्योंकि टेम्परेचर जब बदलेगा तो वितरण गुणांक का मान भी चेंज हो सकता है। दूसरा है कि दोनों विलायक एक दूसरे के साथ अमिश्रणीय रहने चाहिए। विलेय मिलाने पर दोनों विलायकों की पारस्परिक विलेयता का पर कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। और तीसरा है कि वितरण नियम जो है वो केवल तनु विलयनों के लिए ही मान्य होता है, सिर्फ डाइल्यूटेड के लिए मान्य होता है, अर्थात दोनों विलायकों में विलेय की मात्रा बहुत अधिक होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट है विलेय दोनों विलायकों में घुलनशील होना चाहिए। नेक्स्ट है दोनों विलायकों में परस्पर अथवा किसी विलायक एवं विलेय में कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं होनी चाहिए। और लास्ट लिमिटेशन ये है कि दोनों विलायकों में विलेय की आणविक अवस्था मॉलिक्यूलर फॉर्म एक सी होनी चाहिए, अर्थात विलेय किसी एक विलायक में वियोजित अथवा संगुणित नहीं होना चाहिए। इस क्रम में अब हम आगे बात करते हैं कि वितरण नियम को प्रयोग करते समय हमें क्या-क्या बाध्यताएँ होनी चाहिए, लेकिन अब हम आगे बात करते हैं कि वितरण नियम को हम कैसे यूज़ करते हैं as a applications of Distribution Law. Application of Distribution Law जो होती है उसमें सबसे पहले हम इसके माध्यम से, अ, विलयन की विलेयता का निर्धारण करते हैं, अर्थात, अ, मतलब कहने का यह है कि यदि किसी विलेय पदार्थ का दो अमिश्रणीय विलायकों में वितरण गुणांक एवं एक विलायक में विलेयता ज्ञात हो तो दूसरे विलायक में विलेयता का मान ज्ञात किया जा सकता है। दूसरा जो इसका अनुप्रयोग है वो ये है कि विलेय की वियोजन मात्रा अर्थात अल्फा का निर्धारण हम कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर हमने विलेय पदार्थ ए और बी अमिश्रणीय विलायकों में हिलाने पर ए में अवियोजित रहता है और बी में वियोजित हो जाता है, तो उसी तरह वितरण के नियम के अनुसार C one upon C two bracket में one minus alpha equal to K, तो यहाँ पर भी सी वन और सी टू जो है वो क्रमशः ए एवं बी विलायकों में, अ, विलेय के एकल आणविक अवस्था की सांद्रताएँ हैं और के जो है वितरण गुणांक है और अल्फ़ा जो है वो विलेय की वियोजन मात्रा है। तो अगर हमें सी वन, सी टू और के का मान ज्ञात हो तो हम अल्फ़ा के मान की गणना कर सकते हैं। तीसरा है विलेय की संगुणन संख्या का निर्धारण अर्थात स्मॉल एन। और चौथा है हमारा विलायक निष्कर्षण, एक्सट्रैक्शन ऑफ सॉल्यूशन। इसमें किसी पदार्थ को उसके विलयन में से निष्कर्षित करने के लिए एक अन्य अमिश्रणीय ऐसा विलायक लिया जाता है जिसमें पदार्थ की विलेयता अधिक हो। इस अमिश्रणीय विलायक को उस विलयन के साथ देर तक खूब हिलाया जाता है जिसमें से पदार्थ का निष्कर्षण करना होता है। साम्य जब स्थापित हो जाता है, जब इक्विलिब्रियम स्टेज स्टैब्लिश हो जाती है, तो दोनों परतों को सेपरेटिंग फनल के द्वारा अर्थात पृथककारी फनल के द्वारा हम सेपरेट कर लेते हैं और विलायक में पृथक हुए विलेय को प्राप्त करने के लिए विलायक को वाष्पित कर दिया जाता है। तो ये कुछ एप्लीकेशंस हैं जिनके जिनको हम एज अ Distribution Law जिसमें हम यूज़ करते हैं। कुछ और भी दिए हुए हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं।